हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून। मैं हूं प्रतिभा और assistant professor department botany, department of botany. और हमने प्रीवियस वीडियो में xerophytes के मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर पढ़े थे। अब इसमें हम पढ़ेंगे एनाटॉमिकल एडेप्टेशन इन xerophytes, यानी कि xerophytes जो मरुद्भिद है उनके अंदर क्या शारीरिक अनुकूलन होते हैं जिसकी वजह से वे मरुद्भिद और कम ताप, अधिक तापमान और कम जल की उपस्थिति में अपने आप को जीवित रखने के लिए बेहतर अनुकूलन अपने अंदर पैदा करते हैं। तो रूट्स के अंदर जो है roots hair and root caps present होती है, मूल रोम और मूल टोपियां, ये बहुत ही अच्छी तरह से विकसित होती है। इसका एग्जाम्पल है ओपनसिया, नागफनी। इसमें मूल रोम जो होते हैं वो अग्रभाग पर भी होते हैं। मूल रोम का क्या कार्य होता है कि वे जल के अवशोषण को बढ़ा देते हैं। वे रूट्स की हेल्प किस तरह से करते हैं कि रूट्स के जितने ज्यादा हेयर होंगे उतना ज्यादा वाटर एडजस्ट में उसको हेल्प मिलेगी। तो roots hair and roots cap जो होती है बहुत ही अच्छी तरह से इसमें विकसित होती है। कुछ पादपों में जल संचय के लिए जो मूल जो होती है, रूट्स जो होती है वो मांसल हो जाती है, जिसे एस्पेरेगस। पाइनस इडुलिस और कैलोट्रोपिस में भी जो रूट्स होती है उनमें कठोर और मोटी भित्तियां उपस्थित होती है ताकि जो सेल, वाटर जो है वो अच्छी तरह से उसका एब्जॉर्प्शन हो सके। और उसके बाद में स्टेम जो है उसके अंदर एपिडर्मल सेल जो होती है वो बहुत ही स्मॉल होती है, छोटी-छोटी होती है और उनके अंदर बीच में कोई गैप नहीं होता है। ये इसलिए होता है ताकि वाष्पोत्सर्जन की दर को कम किया जा सके। जो सेल वॉल होगी वो लिग्निफाइड होगी, यानी कि उसके अंदर लिग्निन की मोटी भित्ति होगी और मल्टी सेल लेयर्ड जो होती है वो कॉर्टेक्स होती है इसके अंदर। और कॉर्क एंड जो बार्क होता है वो made up of secondary growth, secondary growth के द्वारा कॉर्क और बार्क बनता है जिससे उसके बाह्य आवरण की सुरक्षा होती है। तो ये हो गया स्टेम का कैरेक्टर। और जो लीव्स होती है उसके अंदर जो स्टोमेटा होते हैं वो संकन टाइप के होते हैं, मतलब धसे हुए होते हैं, गर्त में होते हैं और उन गर्त में कई सारे मल्टी, मतलब बहुत सारे हेयर होते हैं। उन बालों की वजह से इसके वाष्पोत्सर्जन की दर जो है वो धीमी पड़ जाती है, जल की हानि कम होती है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है कैजुराइना। और मैंने आपको पहले भी बताया था सामा और एमोफाइला जो है उसके अंदर बुलीफॉर्म सेल्स पाई जाती है लीव्स के अंदर। ये लीव्स है, इस तरह से लीव्स होती है, लेकिन जब बहुत ज्यादा तापमान अधिक हो जाता है और जल की उपस्थिति कम होती है तो वाष्पोत्सर्जन की दर को रोकने के लिए ये बुलीफॉर्म सेल जो है इस पत्तियों को लोटने में यानी कि रोलिंग में हेल्प करती है। लेकिन जैसे ही जलीय परिस्थितियां सामान्य हो जाती है, जल इनको पुनः अवेलेबल होता है तो ये पत्तियां फैलकर लंबी रिबन समान हो जाती है। इसको हम हाइड्रोचेजी कहते हैं। हाइड्रोचेजी ये क्वेश्चन भी आ चुका है, कंपटीशन एग्जाम में भी आ चुका है कि किस में पाया जाता है, तो बुलीफॉर्म सेल्स में पाया जाता है। जीरोफाइटिक प्लांट है सामा एमोफाइला और इसकी तरह कई और भी प्लांट है, पोआ है जैसे, तो इनके अंदर ये वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए पाए जाते हैं। और जो रंध्र होते हैं वो शुष्क रूप से संपर्क में आने से बचते हैं, वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करते हैं। रंध्रों की संख्या, उनकी स्थिति, उनका वितरण वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए कई अपने आप में परिवर्तन कर लेते हैं। कई मरुद्भिद तो ऐसे होते हैं जो वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए अपने रंध्रों को दिन में बंद रखते हैं और रात में खुला रखते हैं।
और इसके अंदर जो आग होता है या कैलोटो, उनकी जो लीव्स होती है उसके ऊपर क्यूटिकल की मोटी लेयर होती है, वैक्सी सबस्टेंस पाया जाता है, ये भी वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए बहुत ही हेल्पिंग होता है। तो इस तरह से ये सारे जो एनाटॉमिकल कैरेक्टर है ये जीरोफाइट को इन विषम परिस्थितियों में जीवित रखने में सहायता करते हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है पैलेट हेयर। पैलेट हेयर जो होते हैं ये वाटर लॉस के रिडक्शन, वाटर लॉस को रिडक्शन करते हैं, यानी कि वाटर की हानि को बचाते हैं। पैलेट हेयर्स किसको कहते हैं? पैलेट हेयर जो होता है ये कुछ ऐसे पादप होते हैं इसमें विशेष प्रकार के रोम पाए जाते हैं जिसको पेल्टेट हेयर्स कहते हैं। पेल्टेट हेयर्स जो है वो पर्ण की सतह पर एक इतना बारीक आवरण बना, आप कई जीरोफाइट जब आप मरुद्भिद या डेजर्ट इलाकों में जाते हैं तो आप वहाँ देखेंगे कई ऐसे प्लांट है, कैलोट्रोपिस की नीचे मतलब को ले लीजिए तो उसके ऊपर इस तरह से छोटे छोटे हेयर होते हैं, वो पूरी लीफ की जो सरफेस होती है इसको ढक देते हैं। तो ऐसे हेयर पेल्टेट हेयर कहलाते हैं। ये वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करते हैं और वाटर के रिडक्शन को भी कम करते हैं ताकि इनमें जल की हानि कम हो सके। और इनकी जो हाइपोडर्मिस होती है वो भी मोटी भित्ति वाली दृढ़ उत्तक यानी कि स्क्लेरेनकाइमा की बनी होती है। जैसे कैजुराइना है और कैजुराइना में एक टी शेप्ड एपिडर्मिस सेल पाई जाती है। टी शेप्ड एपिडर्मिस की ये विशेषता होती है कि उसकी कोशिकाओं में टेनिन, म्यूसिलेज ये सब होता है और वो इस कोशिकाओं को की वजह से इसको यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान होता है और ये परत संरक्षण में वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने में हेल्प करती है। कुछ ऐसे मरुद्भिद होते हैं जिसकी पर्ण आंसुपाती होती है, कैसिडुअस होती है, इनके पर्णों का कार्य जो है वो स्तंभ को करना होता है। तो इनके स्तंभ में ही क्लोरोफिल कोशिकाएँ विकसित हो जाती है। अब क्लोरोफिल कोशिकाएँ कहाँ विकसित होगी? हाइपोडर्मिस या कॉर्टेक्स सेल्स में। ये पर्ण की अनुपस्थिति में भी प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। ये एक बहुत ही विशेष, आप इसका बेस्ट एग्जाम्पल देखेंगे केर। हम देखते हैं केर का तना जो होता है वो हरे रंग का होता है और वह उसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, तो उसके प्रकाश संश्लेषण का कार्य जो है वो पत्तियाँ तो कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती है, तो पत्ती प्रकाश संश्लेषण का कार्य तना करता है। उसकी भी वलकुट की कोशिकाओं में रेजिन लेटेक्स सेल्स पाई जाती है। पाइनस इसका एग्जाम्पल है, आक है, और इनके अंदर पत्तियों में स्पॉन्जी टिश्यू कम होता है तुलनात्मक रूप से, और इसके अंदर बहुत ही छोटे छोटे अंतरकोशिकीय अवकाश होते हैं, यानी कि हो, होते हैं तो बहुत छोटे होते हैं या कम होते हैं। और इसके अंदर पैलिसेड पेरेन्काइमा भी पाया जाता है। पैलिसेड पेरेन्काइमा मरुद्भिद का एक विशेष एडेप्टेशन है। और पैलिसेड जो पेरेन्काइमा होगा वो मल्टीसेलुलर होगा, सुविकसित होगा। यह पर्ण की ऊपरी सतह ही नहीं बल्कि वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए निचली सतह पर भी भलीभांति विकसित होता है। और कई बार अगर पत्ती कांटों के रूप में है तो ये स्टेम में भी परिवर्तित हो जाता है। हम पाइनस की जो सूच्याकार, सूचीकार यानी कि लंबी नीडल शेप जो लीव्स होती है उसके अंदर मेसोफिल सेल्स में फोल्ड पाए जाते हैं, वो भी पर्ण मध्योतक की जो क्रियात्मक सतह है उसको बढ़ा देते हैं। सेल साइज जो कंपेरेटिवली स्मॉल होता है। और इसके अंदर क्या एनाटॉमिकल होगा? बाकी हमने बात की जो मांसल या सरस मरुद्भिद होते हैं उसमें विशेष प्रकार का उच्च संचयी उत्तक होता है, वाटर होल्डिंग टिश्यू। इसका एग्जाम्पल है एगेव, घीगवार या नागफनी, इसका जो आपने देखा होगा, इसका स्टेम जो होता है, इसकी पत्तियाँ तो कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती है। स्टेम जो होता है वो ग्रीन होता है और एकदम ही उसके अंदर मांसल होता है, क्योंकि उसके अंदर वाटर होल्डिंग जो टिश्यू होते हैं वो पाए जाते हैं, जो जल को लंबी अवधि तक रोकने में समर्थ होते हैं। अगर वहाँ पानी की कमी हो तो भी ये जीवित रह पाते हैं। ऐसे प्लांट को हम मेलेको फिलस प्लांट कहते हैं। ये भी आया हुआ है क्वेश्चन, आप इसको अच्छे से याद कर लें। मेलेको फ्लास फेलस मेलेकोफाइलस प्लांट किसे कहते हैं, तो इसको कहते हैं। अब हम एक आधी सेल का डायग्राम देख लेते हैं, उससे हमें अच्छे से इसके एनाटॉमिकल कैरेक्टर समझ में आ जाएँगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन। ये देखिए आपको यहाँ बिल्कुल क्लियर आपको दिख जाएगा कि ये जो ये मैं जो आपको डायग्राम बता रही हूँ ये नीरियम की लीफ है और इसके बाहर एक बहुत ही मोटी जो डार्क ब्लैक कलर की बताई जा रही है वो एक थिक क्यूटिकल है। उसके बाद में एपिडर्मिस है, वो मल्टी लेयर्ड है ताकि वाष्पोत्सर्जन की दर को कम किया जा सके। अब आप देखोगे यहाँ पैलिसेड टिश्यू है, बहुत सारा उसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। उसके बाद में बंडल सीट्स है, बंडल सीट्स इसकी एक स्पेसिफिक है, इसके अंदर सी फोर साइकिल पाया जाता है। आप सबको पता होगा सी फोर साइकिल के लिए बंडल सीट होना आवश्यक है। उसके बाद इसके अंदर जाइलम है, नीचे फ्लोएम है और फिर वापस नीचे थोड़ा बहुत स्पॉन्जी पेरेन्काइमा है। स्पॉन्जी पेरेन्काइमा के अंदर अवकाश बहुत ही कम मात्रा में उपस्थित है और इसके नीचे भी जो लोअर एपिडर्मिस है वो भी मल्टी लेयर है। अब आप ये देखो यहाँ पे ये ऊपरी सतह पे कोई रंध्र नहीं पाया गया, लेकिन निचली सतह पर रंध्र है और वो भी किस तरह से धसा हुआ। अभी हमने बात की थी संकन स्टोमेटा की, तो यही संकन स्टोमेटा है। अब यहाँ पे आप देखिए एकदम पास ही मैं आपको दिखाऊं, संकन स्टोमेटा में बहुत सारे हेयर प्रेजेंट है। इस हेयर का क्या कार्य है कि वाष्पोत्सर्जन की दर को कम कर देते हैं। अब यहाँ पे आप देखिए सेमा घास, जो मैंने बताया था कि जो बुलीफॉर्म सेल्स, ये देखो इसकी लीव्स किस तरह से मुड़ गई है, ये पूरी रोलिंग हो गई है ऊपर की ओर, ये क्यूटिकल है मोटी, ये नीचे इसके वेस्कुलर बंडल है, इसके अंदर बुलीफॉर्म सेल्स पाई जाती है। बुलीफॉर्म सेल्स की विशेषता होती है कि जैसे ही जल की कमी होती है वो सिकुड़ने लग जाती है, सिकुड़ने के कारण उसकी पत्ती जो है वो रोलिंग हो जाती है। रोलिंग होने के कारण जो स्टोमेटा है वो डायरेक्ट ही टेम्परेचर या एनवायरनमेंट के कनेक्ट में नहीं आ पाएँगे और जब एनवायरनमेंट के कनेक्शन में ही नहीं रहेंगे तो उनके अंदर वाटर लॉस बहुत ही कम होगा। तो ये दोनों लीव से आपको इस एनाटॉमिकल एडेप्टेशन अच्छे से समझ में आया होगा। अब मैं आपको एक और डायग्राम बताती हूँ। ये देखिए, ये कैजुराइना जो है उसका स्टेम है और किस तरह से उस पर रिज पाए जाते हैं और धसे हुए रहते हैं, ग्रूव्स होती है, ऊपर एपिडर्मिस है, नीचे जो हाइपोडर्मिस है वो इसको दृढ़ोतक उत्तक यानी कि स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है जो उसको यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान करता है। और देखिए कितनी धसी हुई ग्रूव्स है और इसके अंदर स्टोमेटा पाया जाता है, यानी कि ये हाई टेम्परेचर और वाटर हाई टेम्परेचर कंडीशन में और कम जल की उपस्थिति में इतने अंदर होते हैं कि एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कनेक्शन में कम आते हैं और इसकी वाष्पोत्सर्जन की दर बहुत ही कम हो जाती है, मतलब जल का लॉस कम होता है वाटर को रिटेंशन के लिए। और उसके बाद में इसमें पैलिसेड टिश्यू है, उसके बाद में आप देखिए नीचे वस्कुलर बंडल्स है, वेस्कुलर बंडल में जाइलम, फ्लोएम और बीच में कैम्बियम बन रही है और नीचे जो वेस्कुलर बंडल है वो चारों तरफ़ से पेरेन्काइमा से घिरे हुए हैं। इसमें एक और स्पेशल चीज़ है, आप देखिए यहाँ स्टार्च सीथ पाई जाती है। स्टार्च सीथ जो है उसके अंदर भी वेस्कुलर बंडल पाए जाते हैं, इनकी वेस्कुलर बंडल की दो रिंग्स बन रही है और इसके अंदर भी जो ये जाइलम है, कैम्बियम है और उसके बाद में स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है। तो ये कैजुराइना स्टेम का टीएस है और ये ऊपर आपको इसमें भी एकदम क्लियर दिख जाएगा। रिज है, फिर अंदर ग्रूव है, एपिडर्मिस है, मल्टी लेयर पैलिसेड टिश्यू पाया जा रहा है और दो वलय के अंदर इसके अंदर वेस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं। तो ये इसका स्पेसिफिक कैरेक्टर है। और मरुद्भिद की जो कोशिकाएँ होती है बहुत ही छोटी होती है। इन कोशिकाओं का छोटी होने का भी एक रीजन है। आप देखिए इसमें सेल्स बहुत छोटी छोटी बनाए, इसके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस बहुत ही कम है, ताकि अंतरकोशिकीय स्थानों का आयतन जो है वो कम होने की वजह से उच्च तापक्रम में इनके जीव द्रव्यों को निर्जलीकरण से बचाए रखती है। यानी कि वाटर जो रिटेंशन है, यानी कि वाटर की अगर हानि हो जाए तो प्लाज्मो डेस्मेटा को किस तरह से सुरक्षित रखना है, इसलिए इसकी अंतरकोशिकीय स्थान कम होता है ताकि ये डायरेक्ट टेम्परेचर के कनेक्शन में ना आए और इनकी जीव द्रव्य को कोशिका भित्ति से पृथक नहीं होने देती। क्योंकि आप सब जानते हैं अगर जीव द्रव्य से जो कोशिका भित्ति से पृथक हो जाएगा तो पादप पादप जो है वो पूरा मुरझा जाएगा और पादप की जीवन दर खत्म हो जाएगी या कम पड़ जाएगी। तो इस तरह से ये अपने आप को आ, किस तरह से अपने आप को मतलब ऐसी विषम परिस्थितियों में जीवित रखने के लिए एनाटॉमिकल कैरेक्टर्स अपने अंदर एनाटॉमिकल एडेप्टेशन उत्पन्न करते हैं। उसके बाद में अभी मैंने आपको बताया था कि जो एगेव है वो उनके अंदर बुलीफॉर्म सेल्स पाई जाती है, तो वो भी आप, और इनके अंदर एक वाटर स्टोरेज टिश्यू होता है जो वाटर को होल्डिंग करता है, उसका भी एक अच्छा सा डायग्राम ये देखिए आप। मांसल मरुद्भिद में जल संचय के प्रमुख उत्तक, और ये मृदुतक का ही एक पॉलीसेकेराइड्स और टिश्यू होते हैं, वाटर होल्डिंग टिश्यू कहलाते हैं, जो पेंटोसान मैंने आपको पहले भी बताया था। तो ये देखिए आपको एलो की पर्ण है, इसके बाहर बहुत ही थिक क्यूटिकल है ताकि वाष्पोत्सर्जन को कम किया जा सके, नीचे एपिडर्मिस है और उसके बाद में पैलिसेड टिश्यू का एक बहुत बड़ा आवरण है गोल, और उसके अंदर वेस्कुलर बंडल्स है और अंदर पूरा वाटर स्टोरेज टिश्यू भरा हुआ है। जब हम इसका काट काटते हैं तो देखिए आप, ये क्यूटिकल है, नीचे एपिडर्मिस है और अंदर ये वेस्कुलर बंडल है और वाटर होल्डिंग ये टिश्यू प्रेजेंट है इसके अंदर। तो ये एक एगेव, नीचे वाली जो है एगेव की पर्ण है और ऊपर वाली एलोए की पर्ण है। एलोए का मतलब आप सब जानते हैं ना, ग्वारपाठा, ठीक है। अब हम चलते हैं इसके फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर। अब आते हैं xerophyte जो होते हैं इसके फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर। तो आप देखिए इसके अंदर मैं बार बार बता चुकी हूँ, फिर से ये रिपीट रिपीट हो रहा है, तो आपके लिए अच्छा है कि आपको ये जब आप वीडियो अच्छे से देखेंगे पढ़ेंगे तो आपको साथ का साथ याद हो जाएगा। इसके अंदर वाटर बाइंडिंग पॉलीसेकेराइड्स पाए जाते हैं, पेंटोसान जैसे टिश्यू पाए जाते हैं जो वाटर को बाइंड करके रखते हैं। जब इनको जल उपलब्ध होता है या थोड़ी बहुत वर्षा होती है तो ये वाटर को अपने अंदर बाइंड करते हैं और बहुत लंबे समय की अगर जल की कमी हो तो ये अपने आप को उस परिस्थितियों में भी जिंदा रखते हैं। दूसरा है कि इनके अंदर कैम साइकिल पाया जाता है। कैम आप सब जानते हैं, आपने फिजियोलॉजी पार्ट में पढ़ा होगा क्रेसुलिशियन एसिड मेटाबॉलिज्म साइकिल, यानी कि सी थ्री साइकिल के साथ साथ सी फोर और कैम साइकिल चलता है। ऐसे पौधे जिनके दिन के अंदर रंध्र बंद रहते हैं और रात्रि में वो रंध्र खुले रहते हैं, ये भी प्रकाश संश्लेषण की दक्षता को बढ़ाने के लिए तथा वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए बेहतर एडेप्टेशन है। तो अधिक मरु, जो मरु, मांसल मरुद्भिद होते हैं उसमें रंध्र रात में खुलते हैं तो रात में उनके अंदर क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म साइकिल चलता है। इस प्रकार के पौधों में श्वसन गुणांक का मान जो है वो एक से कम होता है। दिन के समय रंध्र बंद होने से वाष्पोत्सर्जन तो कम होता ही है, जल की हानि से भी बचते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण अच्छे से होने के कारण इनको फ़ूड भी अच्छे, जैसे प्रकाश संश्लेषण की दर है उसकी दक्षता को बढ़ाने के लिए और इनके अंदर कार्बनिक के स्थिरीकरण के लिए कैम साइकिल चलता है। दूसरा, इनके अंदर सी थ्री के साथ साथ सी फोर साइकिल भी चलता है, क्योंकि मैंने पहले भी देखा था कि बंडल, वेस्कुलर बंडल के चारों बंडल सीथ पाई जाती है, पुल आच्छद जिसको हिंदी में कहते हैं। तो ऐसे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की दक्षता बढ़ जाती है, कार्बन स्थिरीकरण के साथ कार्बनिक पदार्थों के निर्माण में भी दक्ष दक्ष होते हैं ऐसे तरह के पादप। और इसके अंदर जो एंजाइम्स होते हैं जैसे कैटालाइजेस है, परऑक्सीडेज है, ये मरुद्भिद में ज़्यादा सक्रिय होते हैं। और इनके स्टार्च का जो एमाइलेज है वो भी जल अपघटन के द्वारा जल अपघटन भी ज़्यादा होता है। मरुद्भिद जो है वो न्यूनतम नमी की अवस्था में भी प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम होते हैं और इनके इकाई क्षेत्र में प्रकाश संश्लेषण की दर अधिक होती है। ये सब क्यों इनके एंजाइम्स और इनकी विशेष एडेप्टेशन के कारण होता है। और पहले हम देख ही चुके हैं कि इनके अंदर आर्द्रता स्फुटन हाइड्रोचेजी भी पाई जाती है। और इस प्रकार के पौधों में कोशिका द्रव्य जो होता है उसकी सांद्रता भी बहुत ज़्यादा होती है, जिससे टर्जिडिटी यानी कि आशून्यता जो है उसको बढ़ाकर अवशोषण भी प्रभावित होता है और म्लानता को रोकती है। क्योंकि अगर वाटर की मतलब जैसे वाटर कम है और वाष्पोत्सर्जन की के द्वारा इनके अंदर वाटर की हानि है तो पौधों में म्लानता जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। तो इस स्थिति से बचने के लिए इनकी कोशिका द्रव्य की सांद्रता अधिक होती है, इनका ऑस्मोटिक प्रेशर भी अधिक हो जाता है, जिससे ये शुष्कन सहन करने में इनको सहायता मिलती है। और है इसके अंदर एक विशेष प्रकार का एंजाइम पाया जाता है जिसे हम प्रोलीन प्रोटीन कहते हैं, जिसको हम कहते हैं जीवनीय सर्वाइवल वैल्यू। तो इस प्रकार के पादपों में प्रोलीन नाम का एक अमीनो अम्ल होता है जो विषम परिस्थितियों में इनकी हेल्प करता है। प्रोलीन जो है उसकी क्या विशेषता होती है कि वो विषम परिस्थितियों में एक्यूमुलेशन, प्रोटीन का अधिक एक्यूमुलेशन करता है। शर्कराएं भी जो होती है वो विषम परिस्थितियों में इनके अंदर इन पादपों को भोजन सम, भोजन या प्रकाश संश्लेषण जैसी संबंधी सुरक्षा सुरक्षा प्रदान करती है। और इससे इनके अंदर अगर प्रकाश जैसे रात दिन में अगर इनके रंध्र बंद है तो प्रकाश संश्लेषण दर नहीं होने से भी इनको फूड को स्टोर करने में हेल्प मिलती है। कई ऐसे अनुसंधान है जिसके अनुसार शुष्कता प्रतिरोधी यानी कि बहुत ही कम टेम्परेचर वाले प्रतिरोध में भी इन प्रोटीनों की मात्रा में आरएनए की मात्रा, एंथोसाइनिन की मात्रा, सल्फाहाइड्रिल अणुओं की मात्रा और अमीनो अम्ल की भी वृद्धि होती है, जिसके अंदर इनके प्रोटीन एसिमिलेशन और इनमें हेल्प मिलती है।
शुष्क अवस्था में प्रोटोप्लाज्मिक जो तंतु होते हैं उनके भी टूटने के कारण कोशिका की मृत्यु होती है, लेकिन इस तरह के मरुद्भिद पौधों में ऐसा नहीं होता है। यह भी विशेष प्रकार के शर्करा और विशेष प्रकार की अमीनो अम्लों की वजह से ऐसा होता है। अत्यधिक निर्जलीकरण की स्थितियों में भी इरिवर्सिबल कोगुलेशन, एक सेकेंड में आपको एक नेक्स्ट स्लाइड बताती हूँ। तो इरिवर्सिबल कोगुलेशन, इरिवर्सिबल कोगुलेशन क्या होता है, ये एक नंबर का क्वेश्चन भी आता है। कई कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा निर्जलीकरण की स्थिति आ जाती है, टेम्परेचर हाई होता है, वाष्पोत्सर्जन को रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन वाष्पोत्सर्जन होने के कारण इनमें निर्जलीकरण हो जाता है। तो निर्जलीकरण के प्रतिरोध की क्षमता मतलब की परिस्थितियों में इनमें जीव द्रव्य का बहुत ही बड़ा फिजियोलॉजिकल रोल होता है, तो उसको हम कहते हैं इरिवर्सिबल कोगुलेशन, यानी कि अत्यधिक निर्जलीकरण की स्थितियों में अनुत्क्रमणीय स्कंदन का प्रतिरोध करने की क्षमता इनके उसके अंदर होती है, प्लाज्मोडेस्मेटा के अंदर, क्योंकि जो इनके प्लाज्मोडेस्मेटा होते हैं वो ही विशेष प्रकार की, मैंने आपको जैसे पिछली स्लाइड में बताया था कि इनके जो प्लाज्मोडेस्मेटा होते हैं, ये रहा यहाँ पे, मतलब प्रोटोप्लाज्मोडेस्मेटा को प्लाज्मोलाइसिस की से बचाने के लिए जो कोशिकाएं होती है उसके अंदर बहुत बड़े मात्रा में अच्छे से वाटर होल्डिंग टिश्यू और वाटर होल्डिंग जो ये शर्करा है वो पाई जाती है।